हाय फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं ये I look create करने वाली हूँ और मैंने यूज़ किया है Huda Beauty का blue and green colour block palette. सबसे पहले हम अपने आईज़ पे अप्लाई करेंगे निक्स कॉस्मेटिक्स के वाइट आई पेंसिल को। This one is in the variant milk. बहुत ही अच्छा बेस प्रोडक्ट है for your colourful eye shadows. अगर आपने इसे अभी तक ट्राई नहीं किया तो आप ज़रूर से ट्राई करिएगा। मैंने इस प्रोडक्ट को अपने लिड पे लगाया और अपनी उंगली की वार्मथ से प्रोडक्ट को अच्छे से स्प्रेड कर रही हूँ, ब्लेंड कर रही हूँ ताकि ये स्मूथ बेस की तरह काम करे और आई शेडोज़ पे पैची ना लगे। अब मैं Huda Beauty के पैलेट में से ये डीप ब्लू कलर यूज़ कर रही हूँ अपने आउटर we पर। मैंने जो ब्रश लिया है वो है मेरा all time favourite Wet n Wild का फ्लैट आई शेडो ब्रश।
मैं ये वाला फ्लैट आई शेडो ब्रश बहुत सालों से यूज़ करती आ रही हूँ। इसका जो ब्रिसल है वो काफ़ी स्टिफ है और कलर को पैक करने में बहुत मददगार रहता है। और आप देख सकते हैं मैं धीरे धीरे करके इस डीप ब्लू कलर को बिल्ड कर रही हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगा ये डीप ब्लू कलर। ऐसा नहीं लग रहा था जैसे एकदम बहुत ही ज़्यादा ब्लैक टोन्ड हो, काफ़ी अच्छा लगा। और ये वाला ब्लू कलर तो वाओ, बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगा मुझे। आप देख सकते हैं कितना वाइब्रेंट है। जितना वाइब्रेंट वो पैलेट में दिख रहा है उतना ही वाइब्रेंट वो लिड पर भी ट्रांसलेट हुआ। ये सबसे अच्छी बात लगी मुझे। ऐसा नहीं हुआ कि वो पैलेट में एक तरीके का दिख रहा है और अपने लिड पे किसी और तरीके का दिख रहा है। ऐसा होता है अक्सर, पर ये आई शेडो बहुत ही प्यारा लगा मुझे। अब मैं ये लाइट ब्लू कलर का मैट आई शेडो अप्लाई कर रही हूँ अपने ब्राइट ब्लू आई शेडो के पास और सब कुछ अच्छे से मैं ब्लेंड कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड के ब्रश की मदद से। और काफ़ी अच्छा ओम्ब्रे इफेक्ट दिख रहा है मुझे। फॉल आउट भी है, आप जैसा कि आराम से देख ही सकते हैं। और ये मिंट ग्रीन आई शेडो मैं अपने bright ocean blue eye shadow के पास लगा रही हूँ और ये कलर पिगमेंटेड एनफ था और मैं अगेन इसे बिल्ड कर रही हूँ। वेट एंड वाइल्ड के दो ब्रशेज़ यूज़ किए हैं, ज़रा ध्यान रखना, मैंने एक ही ब्रश से ये चारों शेड्स नहीं लगाए हैं। और ये एक आई शेडो ब्रश है जो मेरे पास था, काफ़ी पुराना है और इसे यूज़ करके मैं वो ब्राइट लाइम कलर अपने inner corner of the eyes पे अप्लाई कर रही हूँ। मुझे ये बहुत अच्छा लगा, पर आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा चौकी भी है और इसे मैं बिल्ड कर रही हूँ ताकि ये ब्लू कलर के जो आई शेडोज़ मैंने लगाए हैं उसके साथ मैश हो जाए, ब्लेंड हो जाए और स्टार्क ना लगे। So I am taking my own time. आप देख सकते हैं ये ज़्यादा वाइब्रेंट भी नहीं है somehow. So I am trying to blend it very well और ब्लेंड तो मैं कर ही रही हूँ, उसके साथ मैं बिल्ड भी कर रही हूँ। आप देख सकते हैं मैं फिर से पैक कर रही हूँ कलर को ताकि अच्छा वाइब्रेंसी मेंटेन करूँ। और मैंने अपने दूसरे लिड पे भी प्रोडक्ट्स को अप्लाई कर लिया था और आई शेडो का कितना फॉल आउट हुआ है आप देख सकते हैं। तो फॉल आउट को क्लीन करने के लिए मैं अपना ट्रस्ट वर्दी गार्नियर का माइसेलर वाटर यूज़ कर रही हूँ और कॉटन पैड लेके मैं अपने अंडर आइज़ को क्लीन कर रही हूँ और अपना जो edge of the eye shadow है उसे भी क्लीन कर रही हूँ ताकि I look clean भी लगे और शार्प भी दिखे। मुझे ऐसे आई लुक्स को क्लीन रखना बहुत पसंद है। I don't want my outer V to be extremely messy और एक्स्ट्रा ब्लेंडेड। अब मैं नायका का I am black काजल लगा रही हूँ। ये मेरा होली ग्रेल प्रोडक्ट है, काफ़ी रिच ब्लैक कलर का काजल है। इसमें सिर्फ अपनी आधी वाटर लाइन पर अप्लाई कर रही हूँ जैसा कि आप देख सकते हैं। और मेरी आइज़ जो है वो बहुत सेंसिटिव है तो वो एकदम से वाटर करना भी शुरू कर देती हैं। तो I was taking my own time to apply the kajal. आप अपनी पसंद का कोई भी काजल अप्लाई कर सकते हैं। और अब हम क्या करेंगे, अब ये वाला शिमर शेड मैंने पॉइंटी मॉर्फे के ब्रश पे लिया है और इसे मैं अपनी देखिए लोअर लैश लाइन के ऊपर अप्लाई कर रही हूँ। मुझे ये ज़रूर लगा कि ये स्मूथ मेटालिक शेड नहीं है एंड इसमें स्पेक्स ऑफ शिमर है जो कि मेरी आईज़ पे फील हो रहा था मुझे। और डेफिनेटली प्रॉब्ली एक आई पेंसिल लगाती और उसके ऊपर इसे लगाती तो और ज़्यादा ऊम्फ फैक्टर आता, पर नॉनदलेस मैं इसे बिल्ड कर रही थी संभल संभल के और it was okay, not wowed by this one, पर मेरे I look को डेफिनेटली एक डिमेंशन ज़रूर मिला ऐसा करने से। तो मैं प्रोडक्ट को अच्छे से धीरे धीरे करके ही पर बिल्ड कर रही हूँ और बहुत अच्छा ब्लू कलर का, लाइट ब्लू कलर का शिमर शेड है। अब मैंने एकदम बहुत ही सलीकेदार आईलाइनर अप्लाई किया, वो आईलाइनर निक्स कॉस्मेटिक्स का था। और अब मैं एसेंस कॉस्मेटिक्स का holy grail product lash princess mascara apply कर रही हूँ। ये ढाई सौ रुपये के आसपास, ढाई सौ तीन सौ रुपये के आसपास मिल जाता है और इसलिए मुझे बहुत अच्छा और किफ़ायती दाम पर मिल जाता है, तो क्या ही कहने। वो ब्रशेज़ मैंने यूज़ किए थे और मैं अप्लाई कर रही हूँ के ब्यूटी का liquid lipstick in the shade promise. और हमारा I look create हो गया है, मुझे बहुत अच्छा लगा ओवरऑल। ये I look काफ़ी वाइब्रेंट है, समर अप्रोप्रिएट है। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको ये I look कैसा लगा और मेरे हिसाब से काफ़ी वेयरेबल है। इनफैक्ट मैंने आपको अपने top three high end eye shadow palettes वाली वीडियो में दिखाया था ये पैलेट और मैं तो बहुत ही ज़्यादा खुश हूँ कि मैं ये I look create कर पाई। आप मुझे कमेंट करके बताना कि आपको इस पैलेट के थ्रू किसी और तरीके का लुक देखना है या नहीं। And don't forget to subscribe to my channel for more such videos.